तो हाई दोस्तों स्वाधत करती है एक बार फिर आपका हमारी बोल फटाफट फैमली में तो भाई इतने सारे कंटेस्टेंट और इतना बड़ा नॉमिनेशन और नॉमिनेशन में सिर्फ तीन लोग जो हुए है वो हुए है नॉमिनेट क्योंकि नील भट तो अल्रेडी जो है कि अंकीता लोखंडे और कही ना कही ना कही एव अंकीता लोखंडे के साथ जिसको मुनावर भाई ने जो है वो सीदा नॉमिनेशन में डाल दिया था अब यहाँ पर कही ना कही मुझा ऐसा लगता है कि अनुराक डोभाल की जगा वो विकी जैन होना चीए तो फुल कपल्स वर्सेस कपल्स जो हो जाता घर के अंदर भी और घर के बाहर भी पर चलो कोई ना विकी जैन ने कही ना कही जो है वो बच गया किसी नोसको नॉमिनेशन में नहीं जाला तो अब यह चार लोग जो नॉमिनेशन में आये हैं तो इनके हिसाब से अगर मैं बात करूँ ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड की तो ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड में नील भट हमेशा की तरह जब से नॉमिनेशन में आये हैं वो विचारे बॉटम में ही चल रहे है हलाकि सनारा इस खान को उनोंने कहीं न लीड कर लिया था बट उसके बाद से वो बॉटम में चल रही है और यहाँ पर नील भट जो है वो नमबर चार पर है और यहाँ पर जैसे शो में उनकी वाइफ जो है नील भट को लीड कर रही है तो अगर शो के बाहर वोटिंग ट्रेंड की बात करें तो यहाँ पर भी उनकी वाइफ ही उनको लीड कर रही है नमबर तीन पर है एश्वरिया शर्मा नमबर दो पर है यहाँ पर अंकीता लोखंडे और नमबर एक पर है पूरी तरीके से जो है वो कॉंटेंट दिने की कोशिश कर ही रहे हैं तो क्या कुछ कहना चाहते हैं आप नॉमिनेशन के बारे में और इविक्षन के बारे में प्लीज हमें हमारे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं और सारे लेटिस्ट अबडेट के लिए हमारे चैनल बोलफटाफट को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और जाधा से जाधा शियर करें